हाँ, तो POETRY जो FLAMINGO बुक है आपकी, उसकी POETRY सेक्शन में अपन चैप्टर 3 कर चुके हैं, 1 2 3, और आज Chapter-4 करेंगे, जिसका नाम है थिंग ऑफ ब्यूटी, यानी कि एक सुंदरता से परिपूर्ण एक वस्तु या फिर एक सुंदर वस्तु कह सकते हो, ठीक है, जिसको लिखा है जॉन कीट्स ने, ठीक है। और बहुत ही शानदार चैप्टर है, बहुत ईजी है, बहुत ईजी में पढ़ेंगे, बस 4 इसके स्टेंजा है और कुछ सिलेक्टेड मैंने क्वेश्चन आंसर किए, बस उनको अगर पढ़ लेते हो आप तो इस चैप्टर में आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं पढ़ना। बहुत ही शानदार चैप्टर है, ठीक है। इसमें सुंदरता के बारे में बताया जा रहा है जॉन कीट्स के द्वारा। ये कहते हैं कि सुंदरता एक ऐसी चीज़ है, ब्यूटी एक ऐसी चीज़ है जो दिनों दिन क्या होती है, और ज़्यादा सुंदर होती चली जाती है। सुंदरता और दिनों दिन बढ़ती चली जाती है। और हमारे लाइफ में ब्यूटी का बहुत बड़ा योगदान है, बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है कि हाँ, ये हमारी निराशा या फिर दुख इन सबको दूर करती है, ठीक है। और ये हमें ज़मीन से भी जोड़े रखती है, नेचर की जो ब्यूटी है वो भी, लाइक जैसे कि हम पृथ्वी से जुड़े रहते हैं, जैसे कि पृथ्वी पर अपन फूल देखते हैं, ठीक है, किसी भी कोई फूल देखते हैं तो अपन अपना मन करता है उसको देख के, ठीक है, तो वह उससे फिर हम क्या करते हैं, उसे एक बंद से जाता है रोजाना उस फूल को तोड़ना या फिर उसको देखना, ठीक है। जैसे एक माला गुथती गुथती चली जाती है, वैसे अपन उससे गुथ से चले जाते हैं, मतलब अपन अर्थ से टच में रहते हैं। ये सब बातें पढ़ेंगे, बहुत मज़ेदार चैप्टर है। थोड़ा अपन एक बार इनके बारे में, जॉन कीट्स के बारे में जान लेते हैं। जॉन कीट्स के हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखिए, बस आपको एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन एक दो चीज़ आ सकती है जो भी बताऊंगा मैं आपको। बस हिंदी में एक बार पढ़ लो तो ये बहुत बढ़िया है कि जॉन कीट्स क्या है, कि ये एक ब्रिटिश रोमांटिक कवि थे, ठीक है, ये एक ब्रिटिश के ब्रिटिश कवि थे, रोमांटिक कवि थे। हालांकि कीट्स शल्य चिकित्सक के रूप में प्रशिक्षित थे, मतलब ये डॉक्टर थे, ठीक है। ऑल्दो ये एक सर्जन थे, शल्य चिकित्सक थे के रूप में ज़्यादा फेमस थे, प्रशिक्षक मतलब फेमस थे, लेकिन उन्होंने स्वयं को पूरी तरह काव्य को समर्पित करने का निश्चय कर लिया। इन्होंने कहा कि मैं डॉक्टर तो हूँ लेकिन नहीं यार, मुझे काव्य लिखना है, मतलब इनको राइटिंग का ज़्यादा शौक था। और पाठकों को प्रभावित एवं प्रसन्न कर देने का कीट्स का एक राज था। ये मतलब इतना अच्छा लिखते थे कि जो इसके इनके पाठक जो होते थे, इनको जो पढ़ने वाले लोग होते थे, उनको राजी करने के लिए, उनको प्रभावित या प्रसन्न कर देने के लिए कीट्स का एक राज था। क्या राज था वो देखो, राज ये था कि उनकी दुनिया को अनुभव करने की प्रतिभा तथा अपनी मनोदशाओं तथा आकांक्षाओं को भाषा के रूप में जी लेने की क्षमता, ये उनका राज था, ठीक है। 1 मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है अगर कोई आई तो, कि इनका एक राज था कि ये क्या करते थे, ये कीट्स सीक्रेट his power, ये रहा, ठीक है, यहाँ से लेके it's way delight the readers like primary in his perceiving the world and living his moods and यहाँ से लेके लैंग्वेज तक, ठीक है, टर्म्स ऑफ लैंग्वेज, ये उनका राज था। हालांकि यहाँ से वैसे क्वेश्चन ज़्यादा चांस नहीं, लेकिन बुक में दे रखा है तो यहाँ से कोई क्वेश्चन आ जाए तो आ जाए। मतलब ये दुनिया को फील करना जानते थे कि इस वर्ल्ड में, लाइफ में क्या क्या लोगों की प्रॉब्लम्स है, क्या कैसे वो खुश रह सकते हैं, वो सब बातें, इसलिए इन्होंने राज किया था। प्रस्तुत अंश में, प्रस्तुत अंश का मतलब है इस चैप्टर में, इस चैप्टर के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, उनकी एक फेमस कविता है एंडीमियोन, ठीक है, ए पोइटिक रोमांस, एंडीमियोन से लिया गया है। और ये ध्यान रखना उनकी जो कविता का क्या नाम है, एंडीमियोन ए पोइटिक रोमांस, समझ में आ गई, वेरी इंपॉर्टेंट है, Endymion a poetic romance, very important है, ये इनकी पोइम का नाम है जो अपन को याद रखना चाहिए।
फिर ये कविता एक यूनानी पौराणिक कथा पर आधारित है। किस पर आधारित है? एक यूनानी यानी ग्रीक लैंग्वेज की पर बात कर सकते हैं, उस पौराणिक कथा के ऊपर ये बेस्ड है, जिसमें एंडीमियोन नामक एक सुंदर और एक युवा गडरिया, गडरिया जानते हो, जो चराता है छोटे उनको कैटल्स वगैरह को, तो एक, एक सुंदर है, वो बहुत सुंदर है, युवा है गडरिया, और वो एक कवि जो, और कवि भी है, वो पोइट भी है, जो ले, लेटमोस नामक पहाड़ पर रहता था। उसने क्या किया कि सिंथिया, सिंथिया मतलब चंद्रमा की देवी, सिंथिया को चंद्रमा की देवी माना जाता है, उसका सपना देखता है, ठीक है, और उसमें मंत्रमुग्ध हो जाता है, मतलब उसमें खो जाता है, मंत्रमुग्ध हो जाता है, और उससे फिर तलाश करता है कि ये जो चंद्रमा की देवी है सिंथिया, मैं इसे पाना चाहता हूँ, मतलब कि, और इतना लीन हो जाता है और इतना प्रण कर लेता है, जैसे आपने 95% बनाने का प्रण कर लिया है, आज से डेली 4 बजे उठ रहे हो आप, वैसे इस ये भी प्रण कर लेता है और जंगलों में भटकता हुआ समुद्र के नीचे तक चला जाता है। तो ये छोटी सी स्टोरी है जो अपन ने पढ़ी गडरिया के बारे में, और जो इस राइटर के बारे में थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं स्टेंजा की, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। और कोई सा भी स्टेंजा हो, मैंने एक बात आपको 2 नंबर तो वैसे ही पक्के कर दिए, वैसे भी एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसके अंदर पूरे चैप्टर का नाम और चैप्टर के राइटर का नाम वैसे ही याद हो जाएगा, मतलब रेफरेंस आपका तैयार करवा दूंगा एक सेकंड में। अभी अपन को सेम टू सेम हर चैप्टर में 2 लाइनें कॉमन लिखनी है। These line have been taken from the poem, उसका नाम, और कंपोज्ड बाय राइटर का नाम, बस, ठीक है, जॉन कीट्स। ये मैंने ऑनवर्ड्स में लिखा है, सभी पूरे पूरे के छः के छः पोइम के अंदर आपको रेफरेंस फिक्स कर देना है, बस चैप्टर का नाम चेंज करते जाना छः हर चैप्टर में, और बाकी लैंग्वेज मतलब सेम रहेगी, ठीक है। पहले अपन बात करते हैं स्टेंजा फर्स्ट क्या है, और इधर मैंने कुछ स्पेलिंग भी लिख दी है, जहाँ कहीं भी दिक्कत हो साइड में स्पेलिंग को देख लो, ताकि याद करोगे तो वहाँ पर भी इसके बारे में लिख पाओगे। A thing of beauty is a joy forever, यानी कि जो सुंदरता है, फॉर एवर का मतलब हमेशा सदैव साथ में रहती है, बिल्कुल सही बात है। ब्यूटी जो है वो छुपाई नहीं छुपती, हमेशा साथ में रहती है। इट्स लिवलीनेस इंक्रीजेस, इसका जो uh, ये देखो सुंदरता, यहाँ पर शायद ओ आएगा ना, ओ आएगा, लवलीनेस इंक्रीजेस मतलब इसकी सुंदरता दिनों दिन बढ़ती चली जाती है, ठीक है। It will never pass into nothingness, nothingness का मतलब है लुप्त हो जाना, मतलब ये कभी भी लुप्त नहीं होती। सुंदरता एक ऐसी चीज़ है जो छुपाई नहीं छुपती है, ये सुंदरता हमेशा और दिनों दिन दिन ब दिन बढ़ती चली जाती है। चाहे आप इंसान की बात ले लीजिए, चाहे नेचर की बात ले लीजिए, किसी की भी अपन अगर बात करें तो सुंदरता हमेशा बढ़ती है, हमें खुशी देती है। But will keep bower quiet for us, ठीक है। क्वाइट, देखो यहाँ पर बोर का मतलब है छायादार स्थल, और यहाँ पर छायादार के स्थल का मतलब ये कि हमें ऐसे विश्राम जगह देती है, एक क्वाइट फॉर अस हमें एक ऐसी जगह देती है जहाँ पर हम आराम से रह सकते हैं, मतलब रह सकते हैं मतलब सुंदर चीज़ अपन देखते हैं तो वहाँ हमारा मन लगता है, वो चीज़ है। And a sleep full of sweet dreams, और हमें एक अच्छी ऐसी निद्रा या नींद देती है जो एक मीठे स्वप्न के साथ में अच्छी नींद देती है हमें।
And health and quiet breathing, health का मतलब स्वास्थ्य, हमें इससे स्वास्थ्य भी सीधी सी बात अच्छा ही मिलेगा अगर नेचर सुंदर होगा तो। यहाँ सुंदरता हर तरह से, चाहे नेचर पर्यावरण की बात की जाए, हर तरह से है। मतलब शांत श्वास, क्वाइट ब्रीथिंग का मतलब बिल्कुल शांत श्वास का मतलब होता है बिल्कुल एकदम स्वस्थ सांस हम ले सकते हैं। ये सब बातें हमें जो है वो इस स्टेंजा की थ्योरी में समझ में आती है। रेफरेंस तो अपना फिक्स हो गया। कॉन्टेक्स्ट है, the poet praises the beautiful things for their permanence and the joy they provide. He also recounts the blessing of thing of beauty. यानी कि ये कहते हैं कि जो ब्यूटीफुल जो थिंग्स है, मतलब सुंदर कोई भी चीज़ जो वस्तु है वो हमेशा परमानेंट, परमानेंस का मतलब है वो हमेशा फिक्स रहती है, वो कभी बदलती नहीं है। And the joy of the, वो हमेशा हमें खुशी देती रहती है। और he also recounts the blessing, और रिकाउंट्स का मतलब होता है फिर से ब्यौरा देना, किसी चीज़ के बारे में बताना। Blessing of a thing of beauty, और वो हमेशा मतलब जो हमें इस चीज़ इसके इसके अंदर इन्होंने सुंदरता के बारे में और भी ब्यौरा दिया है कि एक वरदान के तौर पे हमें एक वरदान के तौर पे जो है वो हमें थिंग of beauty जो है वो हमें ब्यौरा देती रहती है। इसका भी ब्यौरा इन्होंने इसके अंदर दिया है, नॉलेज दिया है, ठीक है। ये कुछ स्पेलिंग भी आप देख सकते हो। और एक्सप्लेनेशन की अपन अगर बात करें तो ये मन से लिखनी होती है, बिल्कुल ईजी है कि the poet says, मतलब जो कवि हैं वो ये कहना चाहते हैं, the poet said that a thing of beauty is permanent, मतलब वो बिल्कुल फिक्स है, सुंदरता फिक्स होती है, and its beauty always increases with the passage of time. और हर कुछ समय के बाद में जो सुंदरता है वो हमेशा बढ़ती चली जाती है, ठीक है। और it it is a source of endless joy for us. Endless का मतलब होता है अनंत, अनंत का मतलब ये कभी भी ख़त्म नहीं होती, अनंत, ये हमेशा हमें जो है वो हमें खुशी देती रहती है, अनंत खुशी देती रहती है। और it provides us with a shelter full of quietude, इसका मतलब होता है कि शांति से परिपूर्ण आश्रय। अगर कोई सुंदर कोई भी वस्तु हो वो बिल्कुल शांति से परिपूर्ण आश्रय, आश्रय का मतलब रहने का जगह, प्लेस हमें देती है। A sleep with sweet dreams, मतलब एक मीठी अच्छी नींद, मीठे सपनों के साथ में नींद देती है, अच्छा स्वास्थ्य देती है। सॉफ्ट ब्रीथिंग का मतलब होता है बिना कोई टेंशन की श्वास, मतलब बिल्कुल अच्छे तरीके से श्वास लेना, वो ब्रीथिंग। और ऑल्सो it's सूथेस, इसका मतलब होता है सांत्वना देना। ये हमें साथ में ये भी सांत्वना भी देती है कि when we are, जब हम दुखी रहते हैं तो ये हमें सांत्वना भी देती है। अपन किसकी बात करें, कोई भी सुंदर वस्तु, आप भी कोई सुंदर छोटे से बच्चे के ऊपर में देखते हैं तो कितना प्यार आ जाता है, अपन देखते हैं कि कितना क्यूट है, मतलब वही चीज़ है। वैसे ही कहीं अपन कोई बड़े फ्लावर देखते हैं, फूल देखते हैं तो कहते हैं वो कित, कितना अच्छे फूल लग, लग रहे हैं। तो मतलब ये हमेशा जब भी हम दुखी होते हैं तो भी हमें ये थोड़ा सा सांत्वना देती है। और gives us a sweet sleep and health with soft breathing, ये सब वापस रिपीट चीज़ है जो अपन ने पहले पढ़ी थी, ये हमें इस तरीके से। फर्स्ट स्टैंजा बहुत ईजी था, ऐसे अपने ओन वर्ड्स में लिख सकते हो, जो उसके अंदर है वो इसमें लिखा जाता है। मेन बस यहाँ ध्यान रखना है इन दोनों का, बाकी तो बहुत ईजी है।
सेकंड स्टैंजा है कि देयरफॉर ऑन एवरी मोरो, इधर मैंने सबकी स्पेलिंग लिख दी है, थोड़ा सा हर स्पेलिंग का मीनिंग पता होना चाहिए, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वर्ड इसके अंदर यूज हुए हैं, उनकी स्पेलिंग आपको याद करनी है। Therefore on every morrow we are wreathing a flowery band to bind us to the earth, मतलब कहते हैं ना कि हमें ज़मीन से जोड़े रखती है सुंदरता। कैसे कि हमेशा हम जैसे कोई कोई कहता है कि आप पृथ्वी से, अर्थ से, ज़मीन से जुड़े रहो, वैसे ही जो सुंदरता है वो हमें ज़मीन से जोड़े रखती है। जैसे फूलों की माला एक होती है जो अपन गूंथते गूंथते हैं, वैसे ही ये भी हमें जो है वो flowery band to bind to earth हमें ज़मीन से जोड़े रखती है। इसका मतलब मोरो का मतलब प्रातः होता है, रिदिंग का मतलब जो ये इसका मतलब गूंथ रहे हैं, जैसे अपन फूलों की माला गूंथ रहे हैं वैसे ये भी हमें जोड़े रखती है। और फ्लोरी मतलब फूलों की, और बंधन की डोरी बोल दो चाहे इसको आप बोल सकते हो माला, ठीक है, माला जो होती है वैसे आपस में बांधे रखती है। बाइंड का मतलब, बाइंड का मतलब हमें आपस में बांधे रखती है। यहाँ तक हो गया। स्पाइट ऑफ का मतलब के बावजूद होता है, स्पाइट ऑफ डेस्पोंडेंस का मतलब निराशा, ठीक है, डेस्पोंडेंस का मतलब हो जाएगा निराशा। अब ये सारे वर्ड ऐसे ही हैं कि हमारी लाइफ में चाहे निराशा हो, चाहे इनह्यूमन अर्थ का मतलब है अगर हमारे मानवीय कोई कहते हैं ना क्रूर लोग होते हैं जिनका व्यवहार अच्छा नहीं होता, अमानवीय लोग होते हैं, अगर उनमें कमी है, मानवता में कमी है, वो हो, चाहे ग्लूमी डेज हो, ग्लूमी डेज का मतलब हो जाएगा निराशाजनक हमारे दिन चल रहे हो, of all unhealthy and को डार्कनेट वेज, यानी कि अंधकारमय जीवन हो, सब कुछ मेड ऑफ सर्चिंग, इन सब के होने के बावजूद भी, इन सब के होने के बावजूद भी ये हमारी लाइफ में हमेशा क्या करती है, खुशियाँ लाती है। Yes in spite of all, इन सब होने के बावजूद भी some shape of beauty moves away the pall from our dark spite. Pall का मतलब हो जाएगा अंधेरे का लबादा। इन सब होने के बावजूद ये जो हमारे मन की जो आत्माएं हैं उन सब के अंदर क्या होती है, एक अच्छा फील लाती है, सुंदरता। ये सारे के सारे थोड़े से डिफिकल्ट वर्ड इसके अंदर ज़रूर हैं और ये अपन को देखना है, ठीक है। स्पेलिंग आपको ज़रूर इस साइड थोड़ा देख लेनी है, बाकी मुश्किल नहीं है ये। रेफरेंस तो अपना सेम रहेगा। This line have been taken from the poet का नाम और कंपोज्ड बाय जिसके द्वारा लिखा गया है जॉन कीट्स के द्वारा। कॉन्टेक्स्ट के अंदर थोड़ा सा ये लिखना है, अकॉर्डिंग टू कीट्स या according to poem a beautiful thing is a permanent source of joy for us. यानी जो सुंदरता जो होती है हमेशा परमानेंट रहती है, वो स्थायी रहती है। It is a number of blessing to give us such a quiet shelter, ये हमें एक मतलब अच्छा एक माहौल क्रिएट करती है, अच्छा एक आश्रय देती है, ठीक है। स्लीप विद स्वीट मेटेस, वो बाकी बाकी क्वाइट ब्रीथिंग है, मतलब समझ में आ गई जो फर्स्ट में थी, ये सब हमें सुंदरता देती है, ठीक है। और एक्सप्लेनेशन पर ले लेंगे। Keeping in mind the blessing that a beautiful thing provide us, we like to find ourselves to the earth with a garland of flowers that we are we मतलब रोज एवरीडे हम हर दिन जो फूलों की माला को गूंथते हैं, उसकी तरह ये भी जो सुंदरता हमें हमेशा जोड़े रख रखती है और हम भी जोड़े रहना पसंद करते हैं, ठीक है। We suffer from many ills, हम बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम से कुछ दुख से गुजरते हैं, लाइक डेस्पोडेंस, निराशा, डेर्थ ऑफ नोबल पीपल, यानी कि जिन लोगों में कुछ मानवीयता की कमी हो वैसे लोग हो। डेज फिल विद सोरो, दुखी दुखी भरे दिन, and sadness and darkness and ways are the causes of human suffering. हमारे जो मानवीय जो जीवन है, हमारा जो लाइफ है, उसमें हमारी दुख भरी जितनी भी बातें हैं, इन सब होने के बावजूद however some beautiful thing remove the burden of sadness from our gloomy spirits. इन सब होने के बावजूद जो एक सुंदरता जो हमारे इन सब दुखों को दूर कर देती है, ये सब हमें सिंपल सी बातें अपने शब्दों में लिखनी है, जो आपने इसमें से भी लिख सकते हो, टोटली इसमें से भी अपने वर्ड यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बस एक दो सेंटेंस देख लोगे, बाकी सर सारे वर्ड उसी के ही हैं, ठीक है। स्टेंजा थर्ड देखो, ये वो चीज़ें हैं कि क्या क्या चीज़ें सुंदरता को, मतलब सुंदर सुंदर चीज़ें कौन कौन सी हैं वो अपन देखते हैं कि सच द सन यानी कि सूर्य, द मून चंद्रमा, ट्रीज ओल्ड और यंग मतलब नए और पुराने दोनों तरह के पेड़ पौधे, और स्प्राउटिंग है शेडी बून। स्प्राउटिंग का मतलब होता है नई कोपलें, जैसे कोई पेड़ होता है उसकी जब अपनी कटाई करते हैं तो छोटे छोटे उसके कोंपल निकल जाती है, ठीक है, उससे वो पूरा हरा भरा हो जाता है। या फिर ऐसा मान लीजिए कि जब पत्ते झड़ते हैं, पतझड़ सीजन आता है, उसके बाद फिर हरे हरे नई नई कोंपल से पेड़ जो उसके पत्ते निकलते हैं, वो वो कोंपलें निकलना होता है। ए शेडी बून, बून का मतलब वरदान होता है, मतलब एक छाया बना, ये जो कोंपल आ जाती है तो ये छाया बनाने का एक वरदान देती है एक तरीके से। मान लीजिए पेड़ जो पूरा वो हरा भरा हो जाता है, for simple sheep. And such are daffodils, daffodils का मतलब नरगिस के पीले फूल, ठीक है, नरगिस के पीले फूल विद अ ग्रीन वर्ल्ड। इससे मतलब हमें पूरा का पूरा संसार या चारों ओर का माहौल जो पूरा हरा भरा दिखता है, हरियाली हरियाली लगती है। एंड क्लियर रील्स, रील्स का मतलब हो जाएगा सरिताएं, मतलब नदियाँ बोल सकते हो। That the themselves cooling covert make against the hot season, जो गर्मी के अंदर हमें जो है झुरमुट जो जानते हो, जैसे नदियाँ जो होती हैं वो पानी थोड़े थोड़े जैसे उनकी थोड़ी थोड़ी जो है मतलब कहीं झरनों में जो झुरमुट के तौर पर बहता रहता है, जो हमें थोड़ी गर्म सीजन के अंदर जो हॉट सीजन होता है उसमें तो ठंडक पैदा करती है। द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, इन सब की मैंने ब्रेक मतलब झाड़ी, ठीक है, जंगल आदि में जो झाड़ जो होता है, rich with sprinkling sprinkling of fair musk rose blooms, सुगंध वाले फूलों का पौधा, ब्लूम्स का मतलब फूल, स्प्रिंग मतलब छिड़काव, ये सब जो हमें इतनी जो सुंदर वस्तुएं हैं ये हमें क्या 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 होती है, इस सुंदरता का प्रतीक है, जो हम मतलब इन सबको देखते देख के अच्छा फील करते हैं। और ये सब आप भी सिंपल समझते भी होंगे, जब अपन फूल को देखते हैं खुशी मिलती है। गर्मी के अंदर नदियाँ सरिताएँ जब चलती है, छोटे छोटे झरने जो जिससे बनते हैं उससे भी हमें खुशी मिलती है। तो ये सब चीज़ें हैं। बाकी ये तो अपना फिक्स हो गया। कॉन्टेक्स्ट हो जाएगा, the poet recounts the beautiful things from the world of nature, मतलब जो इसने जो ब्यूटीफुल वर्ल्ड को दिखाया है, हमारे जो पूरे प्रकृति के द्वारा जो बना है उसके बारे में बताया है। और he has already pointed out the blessing that provide by us beautiful object, और बिल्कुल इन सब में वो बातें सारी जोड़ी जिससे हमें खुशी मिलती है। सिंपल है, ठीक है। स्पेलिंग देख सकते हो, कोई आपको नहीं आ रही हो तो। फिर एक्सप्लेनेशन अपन लिख सकते हैं कि among the beautiful objects of nature और सब मतलब व्याख्या में एक्सप्लेनेशन में वो सारे लिख दो जो उसमें लिखी हुई है। इन्होंने कौन कौन से ऑब्जेक्ट दिखाए हैं, मतलब सुंदर वस्तुएं कौन कौन सी दिखाई है, उनमें सन को बताया है, मून को बताया है, ट्रीज को बताया है, और जो नए पत्ते आ जाते हैं कॉम्पल उन सबको बताया है, cool shade to innocent sheep, ये सब बताया, ठीक है। Similarly there are yellow daffodils, ये वो जो पीले फूल वाली बात लिखी थी ना अपन, ये रहा जो नरगिस के पीले फूल, ठीक है, इन मिडस्ट ऑफ ग्रीनरी, इन वजह से वो हरे भरे हो रहे हैं, वो बताया है। Also there are rivers of clear water, इन्होंने नदी के बारे में बताया है ना, grow thick underground on their banks to keep themselves cool in the hot season, बिल्कुल सही है, गर्मी के अंदर है ना ठंडे का माहौल देती है। Then there is a thick mass of ferns in their middle of the forest, the bare sweet smelling musk roses. मतलब ये पूरी की पूरी एक्सप्लेनेशन के अंदर जिसको भी नहीं भी आता ना, आप एज इट इज थोड़ा बहुत चेंज करके इसी में से लिखना है बस कि पोइट ये कहना चाह रहे हैं, पोइट ने ये एग्जाम्पल दिया है, पोइट का मतलब कवि जिसका नाम जॉन कीट्स है, बस वही वो लिखना है, बाकी मुश्किल बिल्कुल है ही नहीं, ठीक है। ऐसे स्टेंजा फोर देखो, ये भी काफ़ी ईजी है। And such too is the grandeur of the dooms, देखो इसका मतलब होगा महिमा, और ऑफ द डूम्स का मतलब होगा नियति। We have imagine for the mighty dead, मतलब जो वीर होते हैं, ठीक है, वीर जो हमारे देश के लिए शहीद हो जाते हैं, ऐसा मान लीजिए, जिनकी हमने कल्पना की है, ठीक है, उनकी उनकी भी महिमा इसके अंदर करते हैं, वो भी वो भी सुंदर वस्तु में आती है। वो जिन्होंने देश के लिए अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया, अपने प्राण दे दिए, उन सब की बातें अपन करेंगे। डूम्स का मतलब नियति, उन सब की नियति, उन सब की जो भी हमने पढ़ा लिखा उनके बारे में। All lovely tales that we have heard and और रीड, जो जो भी उनके बारे में सुना है या उन उनके बारे में पढ़ा है वो सब। And endless fountain of immortal drink, endless का मतलब अनंत, फाउंटेन ऑफ इमोर्टल, फाउंटेन मतलब झरना, ठीक है, इमोर्टल ड्रिंक का मतलब हो जाएगा अमृत, यानी कि एक ऐसे झरने से इन्होंने, एक ऐसा झरना है जो हमें अमृत लेके हमारे पास में आ रहा है। Pouring out unto us from the heavens brink, जो मतलब कहते हैं ना स्वर्ग जो होता है, स्वर्ग के किनारे जैसे पानी लेके, स्वर्ग के किनारे से जो एक झरना है, एक ऐसा झरना है जो स्वर्ग के किनारे से पानी लेके हमारे पास में आ रहा है। इस तरीके से हमने उनकी महिमा गाई है, उनके बारे में लिखा है। तो ये तो अपना फिक्स है। इसके बाद देखो, after recounting the beautiful object of nature, the poet proceed to describe the man made source of joy and inspiration. इन सब के बारे में हमारे कवि ने इसके अंदर बताया है। स्पेलिंग देख सकते हो, पोरिंगा मतलब बह रहा है। फिर अपन एक्सप्लेनेशन देखते हैं। The poet says that great words of great words of deeds of the brave man, मतलब ब्रेव का मतलब होता है निडर, जो निडर व्यक्ति होते हैं, जो बहादुर व्यक्ति होते हैं, उनके बारे में आ, मतलब पोइट जो है कवि उसने कुछ बातें लिखी है कि who lay down their lives for the people of the their country, मतलब जिन्होंने हाँ, देश के नागरिकों के लिए हमारा उनका खुद का मतलब देश के नागरिकों के लिए काम आए, उनके लिए शहीद हो गए, अपना जीवन न्योछावर कर दिया, उनके बारे में बात की जो ब्रेव मैन होते हैं, एज एक सोल्जर कह सकते हैं अपन। Have grandeur attach to them, जो कि मतलब अपन ने ग्रैंड्योर तो भी पढ़ा ही था, यानी कि जो उनकी महिमा या फिर उनकी कुछ बातें इन्होंने यहाँ पर इसके अंदर करी है, उनकी महिमा का बखान किया है। देयर ब्रेवरी मतलब बहादुरी उनकी, सेक्रीफाइस मतलब उनका त्याग, एंड्योरेंस का मतलब धैर्यशीलता, और अनशेकेबल डिटर्मिनेशन का मतलब पक्का वादा या फिर अटल संकल्प। इंस्पायर जनरेशन आफ्टर जनरेशन, जो आने वाली पीढ़ियों में भी उनका जो है, आने वाली पीढ़ियाँ भी उनसे सीखेगी। मतलब जैसे हम हम वीर पुरुषों की बातें करते हैं, जैसे हमारे देश में जो शहीद होता है उन शहीदों की अपन गाथाएं गाते हैं, तो हर पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी एक में एक जोश आता है, देशभक्ति जागती है। वैसे ही आने वाली जनरेशन जो भी है उनको उनसे सीखेगी, इंस्पायर होगी। दे आर एमुलेटेड का मतलब होता है अनुकरण करना, उनका अनुकरण का मतलब उनको देख के उनकी कॉपी करना, अनुकरण करना। By the people of their country, उन देश के जो भी लोग हैं उन सब की वो अनुकरण करेंगे, उनसे सीखेंगे, उन जैसा कुछ करने की कोशिश करेंगे। Their sorrows and suffering they have to undergo for general goods inspire other for forget their own. ठीक है, side by side the beautiful tales we have heard, और ये भी साइड में ये भी कहना चाह रहे हैं, ये सब तो उन्होंने बखान कर दिया, साथ में ये भी कहना चाह रहे हैं कि जो भी हमने सुना या फिर जो भी हमने पढ़ा are great source of joy and instruction for us, वो हमारे लिए खुशी का और कुछ सीखने का एक सोर्स है, वो हो सकता है। इन द एंड फाइनली ये कहना चाह रहे हैं कि the poet comments that all the joy, जो भी खुशी की चीज़ें होती है उन पर ये कहना, टिप्पणी करना चाह रहे हैं कि the earth are comparable to the endless fountain of immortal drink that pours, मतलब हेवन ब्रिंग। अंत में ये बात कहना चाह रहे हैं कि एक एक ऐसी ऐसी बात कही, एक फाउंटेन का मतलब एक झरना, कि एक ऐसा झरने से कंपैरिजन किया इन पूरी बात को कि एक ऐसा झरना है जो स्वर्ग के किनारे से आ रहा है और हमारे ऊपर पानी की बौछार कर रहा है। उससे इस चीज़ को मतलब एक तरीके से जो सुंदरता है ना उसको इन्होंने एक झरने से कंपैरिजन किया है। ये सब बातें मतलब हर तरह की खुशी, सुंदरता जो है, हर सुंदरता का मतलब ब्यूटीफुल वो नहीं, हर तरह के गुणों को भी अपन सुंदरता में जोड़ सकते हैं। जैसे हमने जो वीर हैं उनकी जो बहादुरी है उनको भी अपन ने इस ब्यूटी से देखा है। ठीक है, ये सब बातें क्योंकि आने वाली जो पीढ़ियाँ हैं उन वीरों से अपने देश के लिए कैसा बलिदान किया जाता है उन सब के बारे में सीखेगी। तो ये चार अपने ईजी ईजी से थे, चारों अपने स्टेंजा पढ़ ली है, बहुत ईजी है, एक बार प्रैक्टिस करोगे दो बार तीन बार तो ईजिली हो जाएगा। कुछ स्पेलिंग है जो आपको ये चैप्टर में थोड़ी स्पेलिंग ज़्यादा मुश्किल है, बाकी कोई ईजी चैप्टर है इसको थोड़ा सा अलग से देख लेना। अब अपन को सिलेक्टेड क्वेश्चन लेते हैं। पहले तो वो क्वेश्चन जो बुक के पीछे है वो तो अपन को सारे करने होते हैं, बाकी कुछ सिलेक्टेड होंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है कि list the things beauty mention on the poem, या फिर What are the different things of beauty mentioned in the poem a thing of beauty, मतलब थिंग ऑफ ब्यूटी जो पोइम है इसके अंदर ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो सुंदरता की, सुंदरता के लिए बताई गई, ब्यूटी के लिए बताई गई थी। आंसर देखते हैं। The poet admires all the object of nature. पहली बात तो एक जो प्रकृति में जो भी चीज़ें उन सबको सुंदरता के उसमें बताया गया है। In his poem he mention, एक तो सन को मैंने कहा था ना स्टार्टिंग में देखा था, सन को दिखाया गया है सुंदरता में, मून को दिखाया गया है, डेफोडिल मतलब जो अपने देखा था वो जो उसके ये डेफोडिल पीले फूल अपने यहाँ पर लिखा था उसका ये हाँ नरगिस के पीले फूल डेफोडिल्स, ठीक है, इसको भी इसमें इसके अंदर बताया गया है। कहाँ गया ये वाला क्वेश्चन है ना। और स्मॉल स्ट्रीम्स ये बताया गया, मस्क रोजेस एक्सेट्रा, इन सब की मैंने हिंदी लिखवा रखी है। इन सबको ब्यूटी ऑफ नेचर, इन सबको जो है सुंदरता के ऑब्जेक्ट के तौर पे, सुंदर वस्तुओं के तौर पे बताया गया है, जो बिल्कुल पढ़ लिया, मतलब क्वेश्चन आंसर बहुत ईजी होते हैं अगर उसकी थ्योरी आपने पढ़ ली तो। फिर है second, list the thing the cause suffering and pain. हम कब ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जिनसे हम थोड़े दुखी या फिर थोड़ा आ, मतलब दर्द भरा ऐसा अपना जो हो जाते हैं अपन, तो वो यही है कि these things are disappointed, lack of nobility, unhealthy, evil ways. ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम निराश हो जाते हैं, दुखी हो जाते हैं, ठीक है, ईजी है। तीसरा, what is the line therefore are we wreathing a flowery band to bind us earth suggest to you. मतलब अपने पढ़ा था ना कि जो ये हमें है एक फूलों की माला की तरह जोड़े रखती है, गूंथे रखती है, इससे आपको, इस लाइन से आपको क्या सीखने को मिलता है? तो हमें ये सीखने को मिलता है we have an immortal connection with nature. हमारा प्रकृति के साथ में अनिश्वर संबंध है, अनिश्वर कनेक्शन है, रिलेशन है। The beautiful object of nature attract and fascinate us. जो हमारा जो ये सुंदर, जो सुंदर चीज़ें होती है, जो नेचर, जो चीज़, प्यारा वातावरण, जो नेचर जो होता है वो हमें अट्रैक्ट करता है, मतलब हमें उसकी ओर खींचता है, आकर्षित करता है। फैसिनेटेड का मतलब मोहित हो जाते हैं हम उसके प्रति, ठीक है। और it removes our mental and physical suffering, ये हमारी मानसिक और जो शारीरिक है उन दुखों को ये दूर कर देती है। ये सुंदर चीज़ें हमें ये, ये वाले जो लाइन हमें ये सिखाता है, बहुत ईजी है। फिर what makes human beings love life in spite of troubles and suffering, बिल्कुल। तो वी फेस में, अब आपको पता है कि हमारे लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम्स होती है, तो वी फेस मेनी सोरोज, मतलब बहुत सारे दुख और कुछ सफरिंग इन लाइफ, हमारे प्रॉब्लम्स हमारे जीवन के अंदर कुछ घटनाएं ऐसी आ जाती है। तो in spite of having despair, gloomy days, मतलब इन सब के बावजूद, cooked ways, sorry crooked ways, we have to lead life somehow. इन सब होने के बावजूद भी we love life to get pleasure, हमें हमारी ज़िंदगी से, जीवन से प्यार करना पड़ता है। बहुत सारी प्रॉब्लम ऐसी ऐसी आती है, उनको फेस करने के बावजूद ऐसा थोड़ी है कि अपन अपना जीवन ही खत्म कर लेंगे, लाइफ तो जीनी पड़ेगी। तो इन सब होने के बावजूद हम लाइफ तो जीना पड़ता है। तो life appears to be lovable despite it many ills, लेकिन जो हमारे जीवन जो है उसको हमें जीना पड़ता है। फिफ्थ क्वेश्चन देखो, why is grandeur associated with the mighty dead, मतलब जो महान वीर होते हैं, महान वीर का मतलब यहाँ पर जो ब्रेव होते हैं, जो ऐसा मान लीजिए जो शहीद हो गए, उनके लिए उनके नाम के साथ में जो है ये मतलब महिमा क्यों जुड़ी होती है, तो या फिर उनके उनकी महिमा क्यों, उनका गुणगान या महिमा अपन क्यों गाते हैं। तो सीधे से आंसर ये कि माइटी डेड का मतलब कि जो वीर हैं, जो मृत वीर हैं, have a grandeur associated with their names, उनकी महिमा उनके नाम के साथ में गाई जाती है, बिल्कुल उनके नाम को ही याद किया जाता है। They are remembered for their miraculous thoughts and deeds, उनके कार्यों के लिए, उनके मतलब कार्य ऐसे हैं कि देश के लिए अपनी जान दे दी उन्होंने, ऐसे मतलब जिसको हर हर किसी के पॉसिबल नहीं है, ऐसे कार्यों के लिए याद किया जाता है। They become ideals of nation, जो हमारे देश के लिए आइडियल का काम करेंगे, जो हमारे पूरे देश के लिए मतलब नेशन के लिए आइडियल का काम करेंगे, आने वाली पीढ़ियों कुछ उनसे सीखने को मिलेगा। They get inspire to coming generation, जो भी पीढ़ी आएगी वो इनसे कुछ सीखेगी, इनसे इंस्पायर होगी, ठीक है, इस वजह से हम उनकी गुणगान या महिमा गाते हैं। Do we experience things of beauty only for short moments, यानी कि जो सुंदर चीज़ें होती हैं वो थोड़ी देर के लिए हम उसका उनको आ, मतलब महसूस करते हैं, या फिर और do they make a lasting impression on us, मतलब क्या फिर या फिर वो हमारी लाइफ में कुछ ऐसे इंप्रेशन या ऐसे छोड़ जाती है जो आगे तक लाइफ टाइम हमारे लिए आ, मतलब याद बन जाती है। बिल्कुल सही बात है कि our experience with the things of beauty becomes a part of our memory, ये हमारी स्मृति का मतलब हमारी यादाश्त का एक हिस्सा बन जाती है। बिल्कुल सुंदर वस्तुएं चाहे कोई सी भी, आप कभी भूलोगे नहीं उनको, हमेशा ही कहोगे यार मैंने वहाँ हम घूमने गए थे, वहाँ पर बहुत ही शानदार शानदार से फूल थे, या फिर ऐसा गार्डन था, कोई भी चीज़ ऐसी सुंदर जो चीज़ हो वो हमेशा याद रहती है। The joy they give us becomes renewed and more and more intense wherever such things remembered, मतलब ये हमेशा जो है हमें खुशी देती रहती है, और जब इसकी बात आती है हमेशा के लिए हमारी स्मृति का एक यादाश्त का हिस्सा बन जाती है, और ज़्यादा से ज़्यादा और ज़्यादा जो हमें ये है वो मतलब याद आती है, या सुंदर या हमारे लाइफ का हिस्सा बन जाती है। सातवां, what is the sorry what image does the poet use describe the beautiful bounty of the earth, मतलब जो कवि हैं, ये वही क्वेश्चन है जो अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, उसे मिलता जुलता ही है जो अपनी बुक के पीछे दे रखा था सातवां क्वेश्चन, कि जो कवि है वो किन किन सुंदर वस्तुओं का जो है वो मतलब अपने बताते हैं, कौन कौन से ऑब्जेक्ट है उनका यूज़ करते हैं। The poet describe the beautiful boundary of the earth as an endless fountain of immortal. एक तो ये एक झरना, यानी कि एक ऐसा झरना जो मतलब कि कहाँ से आ रहा है, जो स्वर्ग से आ रहा है और हमारी तरफ बहता हुआ आ रहा है और हमारे ऊपर ऐसा मान लीजिए कि छिड़काव कर रहा है, pouring unto us from the heaven spring, ठीक है, जो मतलब स्वर्ग से आ रहा है। एक तो इसके बात की है, एक ही describe other beautiful object also like the sun है, मून है, रील्स है, डेफोडिल्स है, मस्क इन सब का भी जो अपन ने पहले पढ़ लिया था, इन सब सुंदर ऑब्जेक्ट का जो है इन्होंने कवि ने इस चैप्टर में यूज़ किया है। फिर how is the Sorry, how is a thing of beauty a joy for ever, ठीक है। मतलब फॉर एवर का मतलब ये है कि कैसे मतलब जो सुंदरता हमेशा बनी रहती है, कभी भूलते नहीं या कभी चेंज नहीं होती। तो a thinking of beauty is a joy for ever, मतलब जो जो भी सुंदर वस्तु जो होती है वो हमेशा बनी रहती है, हमारे साथ में रहती है। Because its loveliness always increase, मतलब जो सुंदरता है, जो इसका और जो सुंदरता दिनों दिन बढ़ती चली जाती है। And it is imprint permanently in our memory, और ये हमारी जो मेमोरी है उसके अंदर परमानेंट यादाश्त के तौर पे ये बन जाती है। बिल्कुल सही बात है। और how does a beautiful things affect us, ठीक है, तो बिल्कुल सुंदर वस्तु जो हमें कैसे अफेक्ट करती है, तो beautiful things give us an everlasting joy, मतलब एक बहुत ऐसी खुशी देती है, बहुत ही ज़बरदस्त खुशी देती है। क्वाइट शेल्टर, बिल्कुल हमें एक अच्छा वातावरण देती है। ए स्लीप ऑफ फुल, बिल्कुल सही बात है, अच्छे मीठे सपनों के साथ हमें नींद देती है। हेल्थ एंड सॉफ्ट ब्रीथिंग, बिल्कुल नो टेंशन होकर एकदम अच्छी सांस देती है, अच्छा स्वास्थ्य देती है। ये सब बातें जो मैंने पहले पढ़ ली वही चीज़, इसीलिए जो ब्यूटीफुल थिंग्स है वो हमें कुछ अफेक्ट या प्रभावित करती है। फिर बात आती है which natural natural object fill our earth, ठीक है, तो our earth is filled with such beautiful natural object as the sun, moon, ये सब वही बातें, मतलब हमारे अर्थ में कौन कौन सी चीज़ें जो सुंदर है हमारे अर्थ पर या फिर ऐसा मान लीजिए नेचर में। फिर how do lovely tales give us joy, मतलब कि जो कथाएं होती है, कथाएं समझते हो ना, जो इंटरेस्टिंग कविताएं कथाएं जो होती है वो कैसे हमें मतलब जॉय खुशी देती है। तो every nation has its folk tales, मतलब हर किसी भी देश की, हर किसी राष्ट्र की अपनी अपनी कुछ कथाएं होती है, बिल्कुल सही है, कुछ कथाएं होती है जो हमें मॉरल लेसन, मतलब जो कुछ नैतिक शिक्षा हमें देती है, बिल्कुल ठीक है। अपने भी देख लो, अपने देश के वीरों के बारे में बात होती है, अगर शहीदों के बारे में बात होगी तो हमें कुछ सीखने को मिलता है कि हमारे देश में ऐसे ऐसे वीर हुए, ऐसे महान व्यक्ति हुए। They guide us when we need a need a way out of our troubles and also give joy when we are sad. ये जो हमें हमेशा उस टाइम पर खुशी देती है, जब हमें जब हम दुखी होते हैं उस टाइम हमें ज़रूरत होती है, उस टाइम पर ये हमें खुशी का माहौल देती है, या कुछ करने का जज्बा देती है, ठीक है। मैन टू मतलब मनुष्यों ने ऐसी कौन कौन सी has created things of beauty, सुंदर वस्तुओं की कुछ रचनाएं करी हैं, विच आर दे, मतलब वो कौन कौन सी है। तो मैन क्रिएटेड ग्रेट एपिक्स मतलब महाकाव्य होता है, इसका मतलब क्या हो जाएगा, महाकाव्य हो जाएगा। और टेल्स का मतलब हो जाएगा आपके काव्य मान लीजिए, ठीक है, POETRY कविताएं वगैरह, इन सब की रचनाएं जो इंसान ने की है। ब्यूटीफुल ऑफ सोल जो हमारी आत्माओं से टच करती है, बिल्कुल ये हमारा नेचुरल ऑब्जेक्ट है। They are a great source of inspiration, and जो हमारे मतलब बहुत बड़े इंस्पिरेशन का मतलब है बहुत बड़े हमें कुछ सिखाते हैं, इनका सिखाने का स्रोत इंस्पिरेशन जो हमारे लिए है। बिल्कुल हम कथाएं पढ़ते हैं, महाकाव्य पढ़ते हैं, काव्य पढ़ते हैं, तो उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, ठीक है। वही चीज़ें ये इंसान के द्वारा बनाई गई सुंदर वस्तुएं।
और एक क्वेश्चन बड़ा सा है कि what makes wreath a flowery band to bind us to the earth. ये वही है कि जो हमें, जो हमारी पृथ्वी है उसको कैसे एक फूलों की माला की तरह बांधे रखते हैं, वो चीज़ हमें बतानी है। तो our earth is a rich treasure of beautiful things, बिल्कुल जो हमारी संसार, जो हमारा पृथ्वी है उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सुंदर सुंदर वस्तुएं हैं। These things are an unending source of जो, जो हमें बहुत ज़्यादा अनंत खुशियाँ देती है, खुशियों का स्रोत है। The beauty of these things never diminishes, जो हमें बिल्कुल भी कहते हैं ना कि दुखी नहीं होने देती। Rather it goes on increasing as time passes, ठीक है। The beautiful things of nature और the beautiful creation of man made for us quiet shelter, बिल्कुल sleep for sweet dreams, good health and soft breathing. So despite all evil things that trouble us, we like to keep ourselves bound to the earth, बिल्कुल we remain and unset जो ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट प्रोवाइड अस। ये सारी वही बातें हैं, इन सबसे हम ये है कि एक अच्छी लाइफ जीते हैं, खुशी की चीज़ें, जो खुशी लाइफ में आती है, अच्छी नींद लेते हैं, वो सब बातें सुंदरता के बारे में अपन को बताना था, ईजी है, ठीक है। और एक लास्ट क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट था, poem a thing of beauty brings out Keats love of nature how, ठीक है। जो राइटर है उसने किस हिसाब से नेचर से वो मतलब वो प्यार किया है वो बताना है कि द पोएट लव्स नेचर, बिल्कुल, and recounts his beautiful objects with their blessing for man and other living beings, बिल्कुल सही है। जो कवि हैं, जो पोइट हैं, जिनका नाम अपन ने देख लिया था, कीट्स जो हैं, जॉन कीट्स, वो हमारे नेचर के बारे में, नेचर जो सुंदरता है उनके बारे में बताते हैं, और जो इंसानों के द्वारा, मनुष्य के द्वारा, खुद के द्वारा जो कुछ सुंदर चीज़ें बनाई गई है, मैन मतलब मैन मेड, उनके बारे में बताते हैं जो हमारे अर्थ पर है। He says that our earth has endless supply of the beautiful object of nature. ये कहते हैं कि जो ये हमारे पृथ्वी जो है वो बिल्कुल अनंत जो हमें खुशियाँ सप्लाई करता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुशियाँ, बहुत ज़्यादा सुंदर वस्तुएं हैं। In the lap of nature we forget our sorrows and suffering, बिल्कुल, यानी कि जब हम इन सब नेचर को देखते हैं तो हम क्या दुख, जो भी हमारी निराशाएं जो होती है सब भूल जाते हैं। We love to bind our self to the bounties of nature, our life is able to defeat many ills from which सब, बिल्कुल सही हेल्प जो, मतलब जब भी हम दुखी वगैरह होते हैं, आपको पता है जब हम बहुत ज़्यादा कुछ मुसीबतों में से, कुछ प्रॉब्लम से गुजरते हैं, तो ये जो सुंदर है वस्तुएं जो हम देखते हैं, सुंदरता जो देखते हैं, हमारा नेचर का जो, नेचर की जो सुंदरता ब्यूटी देखते हैं, तो ये सब हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग चैप्टर है। सुंदर वस्तुओं का मतलब यहाँ पर हर तरह से है, इंसानों के द्वारा जैसे महाकाव्य, काव्य, कुछ भी POETRY बनाएगी वो भी सुंदर वस्तुओं में आती है। जो हमारे देश के लिए शहीद हो गए वीर, वो भी सुंदर वस्तुओं में आती है। और भी जो सुंदर चीज़ें देखती है, मतलब वो सब बातें जो हमें अच्छी लगती है, वो सब सुंदर वस्तुएं ऑब्जेक्ट के अंदर रखा गया, चाहे सन हो चाहे मून हो, इन सबको जो पोइट कवि ने बातें रखी है। तो बहुत इंटरेस्टिंग POETRY थी, आई थिंक बहुत ईजी है। कुछ वर्ड्स इसमें डिफिकल्ट वर्ड है जो पूरे छः चैप्टर में इसमें थोड़े से डिफिकल्ट हैं, ठीक है, उनको थोड़ा अच्छे से देख लेना, बाकी बहुत ईजी है। ओके ओके।